नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती sanskriti IAS प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, 18वीं लोकसभा चुनाव के लिए पांच चरण का मतदान हो चुका है। छठे चरण के मतदान होने की प्रक्रिया जारी है। देश की राजधानी दिल्ली में ताबड़तोड़ रैलियां हो रही है। लोग मोहल्ला मोहल्ला जा कर के चुनाव प्रचार कर रहे हैं, जिस भी पार्टी के लीडर हैं। चूंकि राजधानी दिल्ली में छठे चरण में 25 मई को मतदान होना है। अब इस सब के बीच आप लोगों ने एक प्रश्न पूछा था और यह प्रश्न यह पूछा था कमेंट बॉक्स में आप लोगों ने कि सर ये बता दीजिए कि इस बार जो भी member of parliament बनते हैं, सांसद चुने जाते हैं, तो क्या वह व्यक्ति एक बार जनता के द्वारा चुन लिया गया, फिर यदि किसी तरह के कदाचार का काम करता है, जेल चला जाता है या किसी तरह की स्थिति में, इस स्थिति में पाया जाता है कि उसे जेल वगैरह जाना हो, तो क्या वह सांसद फिर भी रहेगा या उसे सांसद के पद से हटा दिया जाएगा? जैसे कि मान लीजिए कोई ऑफिसर है और वह कदाचार करते हुए पाया जाता है तो उसे सस्पेंड कर दिया जाता है। तो क्या सांसदों के लिए भी इस तरह की व्यवस्था है और विधानसभा में विधायकों के लिए भी क्या इस तरह की व्यवस्था है? तो आपका ही ये प्रश्न था, तो हमने सोचा चलो ये अच्छा प्रश्न आपने पूछा है तो क्यों नहीं इस पर ही चर्चा कर लेते हैं। तो शुरुआत यहां से करते हैं कि आपने जो प्रश्न पूछा था कि क्या कदाचार में पाए गए या बाकी और क्या-क्या प्रावधान हो सकते हैं, कुल मिलाकर के जमा बात ये कि क्या वो संसद के पद से हट सकते हैं, सदस्यता जा सकती है? एक लाइन में जवाब है हाँ, उनकी सदस्यता जा सकती है, ये प्रावधान किया गया है। जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 में भी ये बात लिखा हुआ है। चलिए इस पर थोड़ा सा विस्तार से देखते हैं। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के कई निर्णय को भी समझेंगे। सबसे पहले तो मैं एक उदाहरण देकर के ही आपको ये समझा देना चाहता हूं। साल था 1975 का। 1975 में इलाहाबाद हाई कोर्ट में एक मामला जाता है और यह मामला होता है इंदिरा गांधी जी के चुनाव से संबंधित, और उसमें पाया जाता है ये कि इंदिरा गांधी जी चुनावी कदाचार में संलिप्त थे, तो इनकी क्या होती है, सदस्यता चली जाती है। 1977 में इसके बाद कांग्रेस आर के तरफ से उस वक्त होती है इंदिरा गांधी, तो कांग्रेस आर के तरफ से चुनाव भी ये लड़ती हैं और ये रायबरेली सीट से होती हैं। उस वक्त ये हार भी जाती हैं। उस वक्त कांग्रेस आर को यूपी में एक भी सीट नहीं मिला था। राजीव गांधी उस वक्त अमेठी से लड़ रहे होते हैं और अमेठी भी हार जाते हैं। तो उसके बाद मोरारजी देसाई देश के प्रधानमंत्री बनते हैं। उसके बाद जो है इमरजेंसी भी लगा था। तो ये दौर जो है 1975-77 का ये दौर, यह इसके लिए बहुत अच्छा उदाहरण आपको देता है कि देश के प्रधानमंत्री की ही जो है वह सदस्यता चली गई थी। इससे अच्छा उदाहरण और क्या हो सकता है। तो चलिए बाकी इसके क्या-क्या प्रावधान है, क्या तकनीकी पहलू इससे जुड़ा हुआ है, जरा इन सब बातों को देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए टीएमसी की लीडर नजर आ रही है महुआ मोइत्रा, तो इनकी भी संसदीय सदस्यता चला गया, इनको रद्द कर दिया गया, member of parliament के रूप में ये नहीं रही, क्योंकि इन पर आरोप लगा था पिछले दिनों कि ये जो है बाहर से किसी व्यक्ति से, किसी कंपनी से पैसा लेकर के और उसके हित से जुड़ा हुआ प्रश्न जो है पार्लियामेंट में पूछ रही थी, तो ये इस मामले में कदाचार में पाई गई थी, तो सदस्यता चला गया था। चलिए उससे पहले एक ऑफर है आपके लिए और समर सेल का ये ऑफर है। गर्मी इस बार बहुत तेज है लेकिन सेल है, तो आपके लिए ये राहत भरी खबर है।
और ऑफर कितना है तो देखिए 50 से 75% तक का विभिन्न कोर्स पर छूट दिया गया है। सभी online, live, pen drive, test series और डीएलपी। डीएलपी का मतलब होता है डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम, यानी आप दिल्ली नहीं आ पाते हैं तो घर बैठे आप sanskriti IAS से जुड़ करके UPSC की या ये जितने भी कोर्स आपको नजर आ रहे हैं विभिन्न पीसीएस का, UPSC का, एनसीईआरटी कोर्सेज, यूपी में आरओ एआरओ का एग्जाम जो है वह फिर से होने वाला है, ये सब कोर्स आप यहाँ पर परचेज कर सकते हैं। ध्यान देना है कि यह ऑफर जो वैलिड है वह केवल 1 से लेकर के 5 जून तक है। तो जैसे ही अगर आपको लगता है कि आप तैयारी करने वाले हैं, आपको ये कोर्स लेना है, तो बिना समय गंवाए हुए sanskriti IAS के वेबसाइट पे चले जाइए, W W dot Sanskriti I A S dot com. वहां जाकर के कॉन्टैक्ट नंबर दिया होगा, आप उस पर कॉल करके इस संबंध में विस्तृत जानकारी लीजिए और अपना नामांकन यथाशीघ्र सुनिश्चित करवा लीजिए। चलिए अब यहाँ पर हम उस तकनीकी पहलू पे आ जाते हैं जो मैंने उदाहरण बताया, तो उसके जरिए समझते हैं कि कानून वगैरह इसको लेकर के क्या बातें करता नजर आता है। देखिए संविधान के अनुच्छेद 102 के पास हमें चलना पड़ेगा और 102(1 में यह बात लिखा हुआ है कि कोई व्यक्ति संसद के किसी सदन का सदस्य नहीं रह जाता है या सदस्य के रूप में अयोग्य हो जाता है, उसकी क्या स्थिति यहां पर बताई गई है। सबसे पहली बात एक कहा गया है कि वह लाभ के पद पर यदि रहता है, मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है वह संसद सदस्य है और वह लाभ के पद पर भी बना हुआ है, यानी कि लाभ का पद हो सकता है, राज्य सरकार के अधीन भी हो सकता है, केंद्र सरकार के भी किसी विभाग में हो सकता है, तो इस संदर्भ में क्या हो जाएगा कि वह अयोग्य घोषित किया जा सकता है। ठीक है, अब यहां पर एक प्रश्न आता है कि ये लाभ का पद क्या होता है, निश्चित तौर पर आप ये जानना चाहेंगे। तो ये लाभ का पद जो होता है दरअसल ये पूरी तरह से डिफाइंड नहीं किया गया है। कई अदालतों के निर्णय से यह पता चला है कि ये ये भी लाभ का पद हो सकता है। ठीक है, एक उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताता हूं, जैसे कि कोई व्यक्ति, एक बात तो ये हो गया कि संसद के वो सदस्य हैं, member of parliament हैं, ठीक है, और दूसरी बात मान लीजिए उत्तर प्रदेश सरकार में किसी डिपार्टमेंट का फिल्म प्रमाणन बोर्ड मान लेते हैं उत्तर प्रदेश का, उसमें वो क्या होते हैं, डायरेक्टर के पद पे होते हैं, तो इसे लाभ का पद माना गया। यानी कि एक काम यहां ये कर रहे हैं, दूसरा इस चीज से भी जुड़े हुए हैं, इस विभाग से जुड़े हुए हैं, तो इस स्थिति में इनकी संसद की सदस्यता जा सकती है, इस बात का ध्यान रखना है। दूसरा कहा गया कि यदि वह व्यक्ति जो है वह विकृत चित्त वाला पाया गया, मेडिकली प्रूफ हो चुका है कि वह जो है विकृत चित्त का है, यानी कि उसकी मानसिक स्थिति जो है वह सही नहीं है। अब जब मानसिक स्थिति सही नहीं होगा तो समझिए ये एमपी कैसे रहेंगे? क्यों? एमपी कौन होता है? Member of parliament. Member of parliament का क्या काम होता है?
जनता के सवालों को, जनता के मुद्दों को पार्लियामेंट में अंदर जाकर के उठाना, जन सरोकार पे बातें करना, लेकिन वह व्यक्ति मानसिक रूप से स्वस्थ है ही नहीं, विकृत चित्त का है, तो फिर वह member of parliament के रूप में कैसे सही से काम कर पाएगा, अपने क्षेत्र के जनता के लिए कैसे आवाज उठा पाएगा? इसीलिए उसे अयोग्य घोषित कर दिया जाता है। यह मामला समझ में आ गया। उसके बाद जो है वह दिवालिया हो चुका हो, डिफाइंड हो चुका हो कि दिवालिया है, अदालत ने बता दिया कि भैया ये दिवालिया हो चुका है, उस कंडीशन में भी ये हो सकता है। अब यहां पर वह देखिए, किसी भी विदेशी राज्य का उसने नागरिकता ले लिया हो, वह भारत का नागरिक हो लेकिन इटली की नागरिकता उसने ले लिया हो, तो फिर वह भारत का नागरिक नहीं रह जाएगा। क्योंकि member of parliament बनने के लिए जो पहली योग्यता हो है वही है कि आपको सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, तभी आप इस पद के लिए मतलब आप नॉमिनेशन ही कर पाएंगे। मैंने आपको बताया था कि किस तरह से नॉमिनेशन की प्रक्रिया होती है। चुनावी दंगल के इस कार्यक्रम के प्लेलिस्ट में जाइए, वहां ये सब मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। उसके बाद यदि है कि यदि वह संसद द्वारा बनाई गई किसी भी विधि या उसके अधीन कोई भी कानून वगैरह है उसके द्वारा उसे अयोग्य घोषित कर दिया जाता है, संसदीय कानून की बात कर रहा हूं, तब भी उसकी संसदीय सदस्यता जा सकती है। अब यहां पर कुछ बातें और समझिए। यदि यह प्रश्न उठता है कि संसद के किसी सदन का कोई सदस्य अनुच्छेद 102(1 में वर्णित किसी निहरता से ग्रस्त है या नहीं, तो इसका विनिश्चय राष्ट्रपति द्वारा किया जाएगा और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो भी निर्णय लेंगे, जो भी डिसीजन देंगे, वही अंतिम रूप से मान्य होगा। तो मामला समझ में आ गया। संविधान क्या बात करता है इसकी, तो संविधान सीधा कहता है कि भैया हमारे पास एक अनुच्छेद है, एक आर्टिकल हमने बना रखा है, कौन सा, 102, 102.1 में आप जाइए, यहां पर कुछ बातें हमने लिख रखा है और वे बातें मैंने आपको पहले बता दिया कि लाभ के पद पे ना होना चाहिए वो व्यक्ति, वह विकृत चित्त का नहीं होना चाहिए, दिवालिया घोषित नहीं होना चाहिए, कुछ और जो है संसदीय कानून वगैरह के माध्यम से उसे अयोग्य घोषित ना किया गया हो। ये सब चीजें यदि नहीं है तब तो वो मेंबर रहेगा, नहीं तो फिर ये कहता है कि आप फिर जो है मेंबर नहीं रह पाएंगे। और इस स्थिति में आपको कोई भी दिक्कत वगैरह लगता है तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया निर्णय लेंगे और वे जो भी निर्णय लेंगे वही निर्णय आखिरी निर्णय माना जाएगा। उच्च न्यायालय में संसद के किसी सदन के लिए हुए किसी चुनाव को चुनौती दी जा सकती है, यह भी बातें यहां पर प्रूफ कर दिया गया है। यदि यह सिद्ध हो जाए कि चुनाव के दौरान कोई भ्रष्ट प्रक्रिया अपनाई गई है तो उच्च न्यायालय को यह शक्ति प्राप्त है कि वह सफल उम्मीदवार को चुनाव घोषित, जो चुनाव जो है जीता हुआ था वो उसे शून्य घोषित कर दे। ये एक, यहाँ पर अधिकार दिया गया है कोर्ट को कि आपको यदि लगता है कि जो व्यक्ति जीत करके आया है उस पर किसी तरह की शिकायत है और चुनावी कदाचार में संलिप्त पाया गया तो आप उम्मीदवारी को रद्द कर दीजिए। और यही काम तो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने किया था 1975 में इंदिरा गांधी जी के साथ, प्राइम मिनिस्टर थी वो, समझ लीजिए। तो इसके, इससे बड़ा उदाहरण तो इसका कुछ हो ही नहीं सकता। यदि कोई सदस्य दसवीं अनुसूची, अब दसवीं अनुसूची क्या है?
देखिए, पहली बात तो एक बात समझ लीजिए कि दसवीं अनुसूची भारत के संविधान में मूल रूप से नहीं शामिल था। यानी कि जब हमारे संविधान निर्माताओं ने 1950 में संविधान को अंगीकृत किया था, हमने आत्मार्पित किया था, उस वक्त दसवीं अनुसूची टेंथ शेड्यूल संविधान का भाग नहीं था। बाद में ये इसे शामिल कर लिया गया। बाद में क्यों शामिल किया गया, मैंने एक दल बदल कानून आपको पढ़ाया था, इसी चुनावी दंगल के एपिसोड में जाकर के देखिएगा कुछ दिन पहले, उसमें हमने विस्तार से चर्चा किया था कि नेता क्या करते थे, जीतते थे इस पार्टी से और यहां पर फायदा देखा कि भैया इस पार्टी में आ जाओ मिनिस्टर बना देंगे, तो सभी छोड़ के इधर आ जाते थे। तो फिर जनता ठगी हुई महसूस करती। जनता ने कहा कि हमने आपको वोट दिया और आप अपने हित के लिए मिनिस्टर बनने के लिए दूसरे पार्टी में चले गए, तो भैया हम तो ठगे गए। तो यही बातें यहां पर कोशिश की गई कि इस प्रक्रिया को रोका जाए, क्योंकि इस वजह से क्या होने लगा, भारतीय राजनीति में अस्थिरता दिखने लगा, नेता जो है लालच में इस तरह का काम करने लगे। तो इससे क्या होगा, लोकतंत्र की जो स्तंभ है, लोकतंत्र के प्रति जो लोगों का विश्वास है, वह कहीं ना कहीं डगमगा जाएगा। तो उसको सुदृढ़ करने की आवश्यकता था और इसके लिए संविधान ही ये काम कर सकता था। तो फिर पार्लियामेंट ने यह तय किया कि हम एक नया शेड्यूल ही जोड़ देंगे। बारह अनुसूची अभी है संविधान में, तो दसवीं अनुसूची उस समय जोड़ दिया गया और दसवीं अनुसूची के तहत दल बदल विरोधी कानून ला दिया गया। तो ये मामला यहां पर है कि अगर मान लीजिए कोई नेता जो है दल बदल अधिनियम के विरुद्ध जाता हुआ नजर आता है और पाया जाता है कि सही में इसने ऐसा किया है, तो उसे अयोग्य घोषित किया जा सकता है उसकी सदस्यता से। हाँ, मैंने आपको इस कानून में बताया था कि यह तब बच सकता है जब दो तिहाई लीडर उस पार्टी के एक साथ दूसरी तरफ चले जाते हैं। यह पहले एक तिहाई हुआ करता था, लेकिन उससे भी मामला रुका नहीं तो उसे आगे बढ़ा करके दो तिहाई कर दिया गया था। मैंने उस लेक्चर में आपको डिटेल से बताया है। तो फिर ये चीजें अगर होता है तब भी ये हो जाएगा कि उसे अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा और इसकी समीक्षा वगैरह जो की जाएगी वह अध्यक्ष के द्वारा, जो भी लोकसभा के अध्यक्ष होंगे या जो संबंधित जो भी आप सदन कह सकते हैं उसके जो अध्यक्ष होंगे वह अंतिम निर्णय इस बात को लेकर के लेंगे। सुप्रीम कोर्ट का एक केस भी समझते हैं, 2013 का यह मामला है और बहुत ही फेमस मामला है। आपने पॉलिटी पढ़ते हुए इसे कई बार पढ़ा भी होगा, लीली थॉमस बनाम भारत संघ। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने ऐतिहासिक निर्णय दिया। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा समझिए, कोई भी संसद सदस्य या विधानसभा का सदस्य या विधान परिषद का सदस्य जिसे किसी अपराध का दोषी ठहराया जाता है और न्यूनतम दो साल के कारावास की सजा दी जाती है तो वह तत्काल प्रभाव से सदन का सदस्य नहीं रह जाएगा। लीली थॉमस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने बेहद ऐतिहासिक निर्णय दिया था और राजनीतिक सूचिता को बहाल करने की सुप्रीम कोर्ट ने कोशिश की थी। फिर से मैं आपको बताता हूं कि क्या सुप्रीम कोर्ट ने अपने निर्णय में कहा।
देखिए सीधी सी बात समझ लीजिए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया यदि हमें लगता है कि आप में से कोई भी मेंबर जो कि लोकसभा के हों, जो कि आपको विधानसभा के हों, जो कि आप मान लीजिए विधान परिषद के हों, और हमें लगता है कि आप कदाचार में लिप्त हैं और किसी तरह का आप पर आरोप वगैरह है और आपको सजा कोर्ट ने दे दिया और सजा दो साल से अधिक का हो गया, सजा दे दिया लेकिन सजा जो है वह 18 महीने का है, तब कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सजा 24 महीने से अधिक का हो गया, दो साल का, यानी कि कहने का मतलब उससे अधिक का, तो आप समझ लीजिए आप संसद के सदस्य नहीं रह जाएंगे। और कब से नहीं रहेंगे? सजा दिया गया तत्काल प्रभाव से। जो लोकसभा है या कह सकते हैं संसद का जो सचिवालय है, तुरंत एक नोटिफिकेशन जारी कर देती है कि ये जो है अब हमारे मेंबर नहीं रह गए। ये उदाहरण देकर बताऊं, राहुल गांधी के मामले में ये हुआ था। राहुल गांधी को गुजरात के एक अदालत ने ये कह दिया था कि इनको सजा जो है दो साल से अधिक का हो गया, तो उनको तत्काल प्रभाव से लोकसभा से एक जो है नोटिफिकेशन आ गया था और उनको उनकी सदस्यता चली गई थी। बाद में हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने फिर से बहाल कर दिया, नहीं तो वो जो केरल के वायनाड से member of parliament हैं वो नहीं रहते। मामला समझ में आ रहा है? ऐसा ही महुआ मोइत्रा के साथ हुआ, जो कि टीएमसी से member of parliament थी, और उनका यही चीज हुआ कि बाहर से कहा गया कि कुछ लोगों से उन्होंने अपने किसी दोस्त से पैसा लिया था और उसके हित से जुड़े हुए प्रश्न जो है पूछे थे पार्लियामेंट में, जबकि जनप्रतिनिधि हैं, किसके हित के प्रश्न पूछने चाहिए थे? जनता के। पूछे किससे? तो पैसा लेकर के अपने दोस्तों के, वो व्यापारी या कोई भी हो सकते हैं। तो कुल मिलाकर के उन्होंने कदाचार किया, तो जो सजा हुआ, अगर मान लीजिए सदन ने पाया कि नहीं ये नहीं रहेंगे, योग्य नहीं है, अब हमारे बीच बैठने के लिए योग्य नहीं है, तो उन्हें भी बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। तो यह भी एक प्रक्रिया होता है, ठीक है। और यह तत्काल प्रभाव से सदन की सदस्यता खो देते हैं। कुछ उदाहरण जो महत्वपूर्ण हो सकता था मैंने बता दिया। अब यहां पर बात करते हैं पीपुल्स रिप्रेजेंटेटिव एक्ट 1951 की बात। मैंने अभी किसके हिसाब से आपको बताया था? संविधान के आर्टिकल 102(1 के माध्यम से बताया मैंने। मैंने कहा कि संसदीय कानून भी इसको लेकर के कुछ काम कर सकती है, ठीक है। मैंने सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को लेकर के बता दिया, Lily Thomas versus Union of India 2013 का केस है, बहुत फेमस केस है। जहां भी आपको लगे कि आंसर राइटिंग वगैरह में इसको लिखना है, कहीं कोट करना है, तो जरूर कीजिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। तो ये सब चीजें अगर होता है और इसमें जा सकता है। अब जरा देखते हैं पीपुल्स रिप्रेजेंटेटिव एक्ट 1951 क्या कहता है। देखिए इसके जो है Section 8, इस अधिनियम का जब भी महत्वपूर्ण बातें आएगा Section 8, Section 8 को अच्छे से तैयार कर लीजिए, इससे बहुत सारी चीजें जुड़ा हुआ आता है। तो Section 8 कहता है दोषी व्यक्तियों को चुनाव लड़ने से रोकता है। कैसे देखिए, परंतु ऐसे व्यक्ति जिन पर केवल मुकदमा चल रहा हो वे चुनाव लड़ने के लिए स्वतंत्र हैं, चाहे उन पर जो आरोप लगा है वह कितना भी गंभीर आरोप क्यों ना लगा हो। चलिए अब एक व्यवहारिक समझ यहां देखते हैं। आप ये देखते होंगे ना कि जब चुनाव चलता है तो बहुत सारे दागी नेता उसमें होते हैं और सभी पार्टियों में होते हैं। ये नहीं है कि इस पार्टी में है, मेरी पसंद की पार्टी में दागी नेता है, आपके पसंद की पार्टी में कोई दागी नेता नहीं है, सब साफ सुथरे एकदम दूध के धुले हुए नेता है, ऐसा नहीं है। आप हर पार्टी में देखते होंगे। आपको ये जानकारी कैसे मिलेगा? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के वेबसाइट पे चले जाइए, हर पार्टी ने किस किस व्यक्ति को टिकट दिया है उसका पूरा वहां बायोडाटा, चूंकि वो नॉमिनेशन करते हैं, नॉमिनेशन में पूरी जानकारी देनी होती है, क्या क्या जानकारी देना होता है, मैं एक अलग लेक्चर ले चुका हूं, वहां जाकर के आप देख सकते हैं। आप ये भी देख सकते हैं, चूंकि उनको जानकारी देना होता है कि आप पर मुकदमा चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ट्रायल चल रहा है, मुकदमा चल रहा है तो उसकी प्रकृति क्या है, यानी कि कित, मतलब कौन सा सेक्शन लगा हुआ है, सेक्शन से पता चल जाएगा कि मामला संगीन है या नहीं है। तो ये सारी चीजें पता चल जाता है। तो मान लीजिए किसी पर ट्रायल चल रहा हो, दागी नेता हो, तो वो चुनाव लड़ सकता है, चाहे मामला कितना भी गंभीर ना हो, रेप का मामला हो, डकैती का मामला हो, चोरी का मामला हो, मर्डर कर देने का मामला हो, किडनैपिंग का हो, ये सभी संगीन मामले हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो इलेक्शन लड़ सकते हैं। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट बॉक्स में बताइए। क्या आपको लगता है कि किसी पर हत्या का मुकदमा चल रहा हो और उसे चुनाव लड़ना चाहिए? आप हो सकता है आप कहें लड़ना चाहिए तो तर्क दीजिए। आप में से बहुत सारे लोग यह भी कह सकते हैं कि सर ऐसा भी तो है कि झूठा मुकदमा दायर कर दिया जाए, लोकसभा चुनाव आने वाला हो और किसी क्षेत्र में कोई लीडर हो जो कि बहुत चर्चित हो, वही चुनाव जीतने के योग्य हो और उन पर झूठा मुकदमा दायर कर दिया जाए ताकि वो चुनाव लड़ ही ना पाए, तो यह भी संभव है। तो आप जिस भी पक्ष में हो अपना तर्क के साथ बातें रखिए, ठीक है। तो ये चीजें भी एक जनप्रतिनिधि अधिनियम जो है उन्नीस सौ इक्यावन का, उसका Section 8 ये कहता है। अब यहां पर समझ लीजिए, Section 8 1 और 2 के प्रावधानों के अनुसार कुछ बातें कही गई है। यदि कोई सदस्य, सांसद अथवा विधायक निम्नलिखित अपराधों में लिप्त है, क्या क्या? अस्पृश्यता, अस्पृश्यता मतलब छुआछूत, जाति के आधार पर कि मैं अमुक वर्ग का हूं, अमुक जाति से हूं, तथाकथित उच्च जाति से हूं, मैं तथाकथित अमुक निम्न जाति से ने अगर मुझे छू दिया तो मैं अपवित्र हो गया, संविधान इसको वर्जित करता है। तो यहां पर अस्पृश्यता की बात, हत्या की बात की गई है, बलात्कार की बात की गई है, विदेशी मुद्रा विनियमन अधिनियम के उल्लंघन की बात की गई है, धर्म, भाषा या क्षेत्र के आधार पर शत्रुता पैदा करने की स्थिति में भारतीय संविधान का अपमान करना, प्रतिबंधित वस्तुओं का आयात या निर्यात करने की बात की गई है, आतंकवादी गतिविधियों में शामिल होने की बात की गई है। ये सब चीजों में पाए जाते हैं तो जनप्रतिनिधि अधिनियम धारा 8 1 और 2 कुछ बातें कहता है। क्या कहता है? उससे इस सभी चीजों के अंतर्गत अयोग्य माना जाएगा तथा 6 वर्ष की अवधि के लिए अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा ऐसे member of parliament को। ध्यान में रखना है। ये मामला यहां से समझ में आ गया। अब इसी को समझ लीजिए, Section 8(3 क्या कहता है। Section 8(1 और 8(2 मैंने बता दिया। 8(3 कहता है, इसमें कुछ प्रावधान है, यदि कोई सदस्य उपर्युक्त अपराधों के अलावा किसी भी अन्य अपराध के लिए दोषी साबित किया जाता है, यदि अपराध ये सब है तो उसे छह वर्ष के लिए बाहर का रास्ता दिया दिखाया जाएगा Section 8 1 और 2 के जरिए। लेकिन यदि ये सब नहीं है, ठीक है, और इसके अलावा किसी तरह का अपराध है और वो दोषी पा लिए जाते हैं, उनको सजा दे दी जाती है कारावास की, न्यूनतम दो वर्ष की जेल की सजा हो जाती है, उस स्थिति में दोषी ठहराए जाने की तिथि से अयोग्य माना जाएगा तथा ऐसे व्यक्ति को सजा समाप्त होने की तिथि के छह वर्ष तक चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य माना जाएगा। उदाहरण से समझते हैं, किसी व्यक्ति को 2024 में सुप्रीम कोर्ट ने यह पाया, ये member of parliament थे, इनको पाया कि ये कदाचार में लिप्त हैं, किसी भी तरह का कदाचार हो सकता है, तो कदाचार में लिप्त हैं और इनको जो सजा दिया गया दो साल से अधिक का दे दिया गया। आप दो साल भी रख सकते हैं, आप तीन साल भी रख सकते हैं। तो चलिए इनको हमने सजा दिला दिया, तीन साल का सजा इसको सुप्रीम कोर्ट से मिल चुका है। अब यहां पर समझ लीजिए कि तीन साल का सजा और प्लस छह साल तक ये चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। यानी कि ये नहीं कि सजा जहां से मिला है जिस तारीख से उस तारीख तक से छह साल का चुनाव नहीं लड़ पाएंगे, ऐसा नहीं है, बल्कि सजा की अवधि पहले खत्म करना होगा और फिर छह साल तक नहीं लड़ पाएंगे। ठीक है, यही बातें यहां पर कहा गया है। दोषी ठहराए जाने की तिथि से अयोग्य माना जाएगा तथा ऐसे व्यक्ति को सजा समाप्त होने की तिथि के बाद छह वर्ष तक चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य माना जाएगा। तो तीन साल का सजा और छह वर्ष उसके बाद, तो नौ साल तक ये इलेक्शन से बाहर हो जाएंगे, ये चुनाव नहीं लड़ सकते। आप कहेंगे सर एक उदाहरण से बताइए, आप तो सब चीज को उदाहरण से बता देते हैं। लालू प्रसाद यादव, अब जाकर के इसको मैंने नाम बता दिया है, खूब अच्छे से स्टडी कीजिएगा। लालू प्रसाद यादव इसी स्थिति के मारे हुए रहे, वो चुनाव से ही बाहर हो गए लंबे समय तक। ठीक है, और यही मामला नजर आता था राहुल गांधी को लेकर के, लेकिन राहुल गांधी पर दया दृष्टि दिखाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जो संसद की सदस्यता है उन्हें वापस सौंप दिया, नहीं तो इसी स्थिति के शिकार हो जाते। ठीक है, तो ये बड़ा खतरनाक हो जाता है कि अगर दो साल की भी सजा मिली है तो दो साल और फिर प्लस छह साल, आठ साल तक बाहर राजनीति से, तो ये समस्या हो जाएगा, आप इलेक्शन नहीं लड़ पाएंगे। तो कुल मिलाकर के आपको मैंने ये बता दिया कि यदि आपके क्षेत्र के कोई व्यक्ति सांसद चुने गए हैं तो वो हमेशा के लिए नहीं है, मतलब पांच साल के बाद तो आप तय करेंगे ही, लेकिन इस पांच साल के अंदर भी किसी भी तरह के कदाचार में वो पाए जाते हैं तो निश्चित तौर पर उन्हें अपनी सदस्यता गंवानी पड़ सकती है। अब इस पर आप क्या सोचते हैं? कुछ नेताओं का मैंने नाम भी बताया आपको, उदाहरण के जरिए बताया, उनके विषय में यदि आपको विस्तृत जानकारी है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। अगर जानकारी नहीं है गूगल पे सर्च कीजिए, इधर उधर हाथ पैर मारिए और थोड़ी सी हमारी जानकारी भी बढ़ाइए, कमेंट बॉक्स में अपने विचार से हमें अवगत कराइए। दूसरी बात, सबसे अहम बात, कि क्या वाकई आपको लगता है कि ऐसे नेताओं पर जो कि जो कि चुनावी कदाचार में संलिप्त पाए जाते हैं, ये अच्छा है कि उनकी सदस्यता को खत्म कर दिया जाए? इस पर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। या फिर आप ये तो नहीं सोच रहे हैं कि नहीं सर रहने दीजिए, पांच साल चुनाव में बहुत खर्चा हुआ, फिर से बाय इलेक्शन होगा, बहुत माथापच्ची होगा। अगर ऐसा सोचते हैं तो आपके और क्या तर्क हो सकते हैं कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए कोई दूसरा टॉपिक चाहिए जिस पर आपको लेक्चर सुनना है चुनाव से संबंधित, तो वह भी कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ फिर से हम आपके साथ हाजिर हो जाएंगे। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.